अपने पिता से झगड़े की वजह से सत्रह साल का एक यूसुफ खान नाम का लड़का पेशावर का अपना घर छोड़कर पुणे आ गया और यहाँ पे एक कैंटीन में सैंडविच बेचने का काम करने लगा। उसने तब यह किसी को नहीं बताया कि वह एक अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता है और वह बहुत ही अच्छा हिंदी और उर्दू बोल लेते थे। इसी बीच बॉम्बे टॉकीज के मालकिन देविका रानी की नज़र इस पर पड़ी। उन्होंने उसे अपना नाम बदलकर हिंदी फ़िल्मों में अपना किस्मत आजमाने को कहा। जब उन्होंने अपना नाम बदलकर हिंदी फ़िल्मों में अपना किस्मत आजमाया तो बस क्या था, वह पहले ऐसे एक्टर बने जिसे हिंदी फ़िल्मों में बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया। इसके बाद उन्हें Filmfare का अवार्ड आठ बार मिला, जो एक रिकॉर्ड है और आज तक यह रिकॉर्ड कोई नहीं तोड़ पाया। इन्हें पद्मश्री, पद्म विभूषण और दादा साहब फाल्के पुरस्कार से भी नवाजा गया है। ये शख्सियत और कोई नहीं बल्कि Tragedy King Dilip Kumar थे, जो अब इस दुनिया में नहीं रहे।